हेलो फ्रेंड्स मैं आपका भाई मांचू फिर से आ गया एक नए व्लोग में कई दिन से काफी बिजी चल रहे थे कॉलेज और थोड़ा काम तो कम यह और रहे है रिसेशन तो यहां पर भी एफेक्ट डाल रहे हैं तो फिर सोचा थोड़ा टाइम था क्यों न आपके लिए ए क्या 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 क मनाते हैं तो सबसे पहले तो आपको अपनि बेसिक डोकिमेंट आदार कार्ड, Pen Card डचर्ट सबसी करेंव और शूरी लाने हैं AND और डयविंग लाईसन्स भी अगर आपके पास बिना चि trends लाईसन्स है तो पहले उसको चिप वड़ा लाइसेंस बन वाले क्योंकि यहां चिप वाले को ही वैलेडेट करते हैं और यह आपके बहुत काम आएगा मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में और आर्ट के उसी फिर आपको ड्राइंग लाइसेंस का एक्स्ट्रेक्ट मिलेगा वह भी लेकर आ अच्छी करा रखे हैं दो कंको मैं भी मेरे ध्यान से उतर गिये तो आपको अपने दोनु वेक्सिनेशन सेटिटाइट लाने हैं क्योंकि चेक कर लेते हैं पिर आपको अपनी सारी मार्क शीट जितने भी आपकी मार्क शीट्स है औरिजिनल लानी है उस पर आप लेमिनेट चाहो तो प्लियर लेमिनेशन करा सकते हो और जैसे कि 10th, 12th आपने अगर डिप्लोमा किया तो डिप्लोमा की माक्षी डिग्री बैचलर्स को डिग्री किया तो उसकी कुछ सर्टिफिकेशन किया है कंप्यूटर का या पोस्ट ग्रेजुएशन, मास्चर्स तो अपने मदब सारे अकेडमिक डोकुमेंट आपको अपने साथ लाने हैं या पर कहीं ना कहीं कुछ काम आएंगे तो अब आते हैं वीजा फाइलिंग में से हम क्या कहला सकते हैं तो आपने आयल्स तिया होगा तो अपने आयल्स का टी आरफ स्कोर कार्ड जो आता है उसका प्रिंट लन है और मेडिकल रिसिप्ट जब आप मेडिकल बुक किया होगा तो आपको रिसिप्ट मिली होगी जो आपको पेकी होगी और मेडिकल इंफोमेशन लेटर जो नोंने रिपोर्ट टाइप में दी होगी आपको वो मेखल से पीडियाफ फाइल में मिलेगी आपको उसको प्रिंट कर आगे फिर अपने साथ कॉलेज का ओफर लेटर जब आपने अप्लाई किया होगा तो ओफर लेटर आया होगा कॉलेज में आपने जो फीस भरी होगी जो की बहुत बढ़ी अमाउंट होती है तो वही आपको लेकर आनी है उसकी फीस रेसिप्ट जैसे दो बंदे या तीन बंदे से जैसे भी भर रखी होगी आपने क्योंकि अगर एक आदमी भरता है तो कुछ टेक्स का होता है तो मैंने भी अपनी मेरी मदर ने और मेरे फादर के अकाउंट से बहरी थी तो उसके बाद को कॉलेट से लेटर अफ एकसप्टेंस मिलेगा जिसे एलओ बोलते हैं यह आपको कॉलेट से मिलेगा तो आपको वो भी अपना प्रिंट करके रखना है GIC लेटर, GIC सर्टिफिकेट और रेसिप्ट जब आपने GIC भरी होगी तो आपके GIC सर्टिफिकेट आपको फीस पे होने के बाद मिला होगा और उसकी रेसिप्ट भी जो भी मतलब जिस मीडियम से आपने फीस भरी होगी वे सब्सक्राइब करें अगर आपको इमेल पर कुछ की इंफर्मिशन देंगे उसका प्रिंट निकाल ले ना कि अगर फाइल सब्मिशन लेटर हो अगर आपका एजन्ट प्रोएड कर रखा होगा तो वह भी आप ले सकते हो बाइो मैटरिक इंट्सक्षीन लेटर वह बहुत वेलिड है कई बाइल क कही messy matter माइट होता है मैट बायिडेशन लेटर ज और छीँप आपके तक वह लिबी जरूर ए पासपोर्ट रिक्वस्ट पीपी आर्जो आती ए जिस पर आपको passport भेजना होता है प्रिंटिंग के लिए अपने बेजना होता है अबसी में जो सी कर लग के आता है तो वो port of entry letter जो की काफी ज़रूरी होता है और इसको letter of introduction भी बोला जाता है ये भी college प्रोवाइड करता है तो आपने अपने college से लेना है एक COE होता है confirmation of enrollment अगर जिस college university अगर उसको प्रोवाइड करती है तो अच्छा है नहीं भी करती कि काफी colleges हैं जो वो COE प्रोवाइड नहीं करते तो इतनी ज़रूरत नहीं है उसकी next आपने फ्लाइट जहां से अपने फ्लाइट टिकेट आपको उपनी रखनी है और और कॉलेज में जब आप उनलाइन रेजिस्टर करोगे अपने कोर्स के लिए तो आपको जब मिलेगा अपने इस सर्टिफिकेश सर्टिफिकेट ऑफ अन्रॉल्मेंट तो मुझा तो यह जोंसा प्रोवाइड करेगा अब हर को जैसे मेरे वाले कोलेज ने अल्गुमें इस में होना है इसकी कुछ एक्स्टा चार्ड लियरे थे 32-40 डॉलर मेरेको एक्जक नमबर ध्यान नी है पर अब अब आपको बाद में अपने एक्स्पियंस बदाऊंगा में असे क्या के डोक्यमेंट मांगा था अच्छा आपने आपको जो आपकी फ्लाइट हो इस ताइम आप ले फ्लाइट से एक दिन पहले आपको अपने अराइव के एंड एप डाउनलोड करनी है अपने फोन में उसमें आपको अपनी सारी डिटेल्स डालनी है कौन सा कोर्स कौन सी कॉलेज कहां जाओगे जो भी आपको अपने बेसिक सारी डिटेल्स डालनी है उसमें फिर लास्ट में एक बार कोड जनरेट होगा उस बार कोड का स्क्रीन शॉट भी ले लीजिए और प्रिंट उसके प्रिंट भी क्योंकि वो मांग लेते हैं यहां लेंड होने के बाद बहुत वहां जब आप इंडिया इसे कणनवर्ट कराए लेंड है कि अब अपको अपन एक्सपिशिए बताता हूं मैँ जैसे ही लैंड हुआ मैं पूरह सारे डोक्यवेंटस की फाइल बना गलाया हो था दो दो तिन-तिन कॉपी तो जैसे ही हम लैंड हुए हैं सूब 5 बजी लैंड हुए थैं तो हमें पहले तो सारे इंटरनेशनल स्टूडन्ट जो फरस्टाइम आये थे उन्हें अलग वेटिंग ओल में स्टे करा दिया बाकी गैस जा चुके हैं सब तो वहां से क्यू बना के हमें एक कियॉस्क मशीन की तरफ लेगे जो मतलब वीजा ऑफिसर भी बैठे थे और कियॉस्क मशीन भी थी आपको पहले कियॉस्क मशीन पर जाके अपनी बेसिक डीटेल्स जालनी होती थी सारी फिर आपको कुछ टोको नमबर देंगे फिर आपको जो वीजा ऑफिसर वहां आपको स्चड़ी परमिट देंगे आपको जो कि आपको काफी संभाल के रखना है और अगर आपका को प्रोग्राम है तो आपको को प्रमिट भी मिलेगा और तो अब मैं बताता हूं मैं मेरी बारी में सारे डोकुमेंट लेगा है मिरसे सी ओ मिरसे लेटर लो आई मांगा था लेटर अफ इंट्रोड़क्शन मैं काफी देर तक उसको देखता रहा इतने डोकुमेंट थे तो फिर जब मुझे मिला लो आई लेकि मुझे जाने देब ला यू में गो नो और मैंने फिर अपना कियोस्क से किया अपनी सारी डीटेल परी और कि प्रोग्राम नहीं था तो इनका को का किसे बाइं मिस्टेक से मेरे को यू पर मिट भी दे दिया और इसलिए अपको यह सारे डोकुमेंट अपने एक फोल्डर या फाइल में डाल के लिए आना जो आपको ज़रूरी है ओके फ्रेंड्स तो मैं नेक्स वीडियो में आपको बताऊंगा जो आपको करनेडा में लेंड होने के बार डोक्यूमेंट बनवाने वो कौन-कौन से है चलो मिलते हैं फिर नेक्स व्लॉग में वाकि आप आज मौसम अच्छा है अगर आप देखना चाहूं तो आज मौसम काफी है अच्छा हो रुख है ओके फ्रेंड्स मिलते हैं फिर नेक्स व्लॉग में तिल दें लाइक शेयर और सब्सक्राइब